हेलो क्लास सेकंड। तो बच्चों आपने उम्मीद करता हूँ फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर लिया होगा, सेकंड क्लास फर्स्ट चैप्टर। तो मैंने आपको फिल करके पूरा कंप्लीट चैप्टर आपको दिया भी था। तो अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आई है तो आज हम एक मोटी मोटी नज़र हम मारते हैं पूरे चैप्टर पे। ओके बच्चों, तो बच्चों जैसे इसको आपने नंबर नेम लिखना था इसका, यानी कि इंग्लिश में लिखना था 171 को, तो 171 तो हमने बच्चों राइट कर दिया। 184, 184 तो इसको हमने किसमें लिख दिया, नंबर नेम लिख दिया हमने, इसको इंग्लिश में लिख दिया। उसके बाद था बच्चों आपका write the number for the given number names, यानी कि आपको इंग्लिश में दिया हुआ है, नंबर नेम दिया हुआ है, उसको आपने डिजिट में लिखना है। तो 169, तो 169, 113, 113 तो हमने लिख दिया बच्चों। अगर आपको इन सम्स में कोई प्रॉब्लम आती है तो मैंने एक वीडियो बना रखी है इससे पहले, जिसमें बिल्कुल अच्छे से इनको समझाया गया है। तो किस तरीके से हम डिजिट से नंबर नेम लिख सकते हैं और कैसे हम नंबर नेम यानी कि वर्ड से हम डिजिट में लिख सकते हैं। तो आप वो वीडियो देखें, उसमें आपको अच्छे से समझ में आएगा। ओके बच्चों, अब बच्चों देखो ये बॉक्सेज कितने हैं, 100। तो 100 को हम क्या लिखेंगे, 1, यानी कि ये जो बॉक्सेज हैं 100, 100 होते ही आपका क्या हो जाता है, 1 हो जाता है, यानी कि ये बॉक्सेज 100 है, 100। ओके बच्चों, अब एक लाइन में 10 डिब्बे हैं। कितने डिब्बे हैं बच्चों, 10 डिब्बे हैं। तो कितनी लाइन्स हैं, 2 लाइन, तो इसको बोलते हैं हम 10। तो कितने टेंस है बच्चों, 2 टेंस है। अब लास्ट हमारी कौन सी होती है, वंस। लास्ट हमारी क्या होती है, वंस होती है बच्चों। तो वंस कितने हो गए हमारे, 4, 1 2 3 4। तो इसको हम क्या लिखेंगे बच्चों, 4। तो ये चीज़ भी मैंने बिल्कुल अच्छे से समझा रखी है पिछले वाली वीडियो में, आप उस वीडियो को अच्छे से देखें और देखने के बाद आपको अच्छे से उस वीडियो के माध्यम से समझ में आएगा। ओके बच्चों, तो अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है for the greatest and smallest two digit number. तो अब देखो बच्चों, greatest and smallest two digit number है। अब इसके अंदर पूछा है विद रिपीटिशन, यानी कि नंबर को हम रिपीट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, नंबर को हम रिपीट कर सकते हैं। तो 3 4 7 5, 3 4 7 5 ये हमारे पास बच्चों। अब इसको हम क्या कर सकते हैं, ग्रेटेस्ट नंबर सबसे बड़ा सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है इसके अंदर? सेवन। तो हम दोबारा सेवन लिख सकते हैं, क्योंकि इन्होंने क्या बोल दिया? रिपीटिशन, रिपीट कर सकते हैं हम नंबर्स को। ओके बच्चों, उसके बाद स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट डिजिट कौन सी है इसमें बच्चों? थ्री। तो हम इसको सबसे छोटी डिजिट लिखी थ्री, फिर उसको हम दोबारा से थ्री लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि इन्होंने बोला विद रिपीटिशन, यानी कि हम नंबर्स को रिपीट कर सकते हैं। तो सबसे छोटी डिजिट थ्री है तो हम दोबारा से थ्री लिख सकते हैं। सबसे बड़ी डिजिट सेवन है तो दोबारा से सेवन लिख सकते हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन में बोलता है बच्चों विदाउट रिपीटिशन, यानी कि हमने डिजिट्स को रिपीट नहीं करना है, यानी कि एक डिजिट को एक बार ही यूज करना है। फाइव फोर नाइन, तो सबसे बड़ी डिजिट कौन सी है? नाइन। उसके बाद कौन सी है बड़ी? फाइव। फाइव, फोर नहीं लेंगे क्योंकि फोर तो फाइव से छोटा होता है, तो कितना लेंगे? फाइव। तो नाइन्टी फाइव हमारी क्या होगी? ग्रेटेस्ट नंबर हो गया। टू डिजिट का पूछा है बच्चों, यहाँ पे बोला गया टू डिजिट का। ओके, तो टू डिजिट का सबसे बड़ा नंबर है इन डिजिट्स से, और इन्हीं डिजिट से सबसे छोटा नंबर कितना है? फोर और फाइव, यानी कि फोर्टी फाइव। ओके बच्चों, तो ये थी आपकी एक्सरसाइज वन पॉइंट वन। तो अब बच्चों यहाँ से वन पॉइंट टू हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से हम वन पॉइंट टू स्टार्ट करेंगे। तो आपने काउंटिंग लिखनी है one hundred sorry four hundred one से फाइव हंड्रेड तक। ओके बच्चों, जैसे काउंटिंग लिखी हुई है ऐसे ही आपने बिल्कुल अच्छे से काउंटिंग लिखनी है। तो अब बच्चों ये बॉक्सेज वाले सवाल फिर आ गए हैं। तो देखो जैसे हंड्रेड्स का एक बॉक्स हो गया, वन टू थ्री फोर फाइव, तो कितने हंड्रेड्स हैं बच्चों? फाइव हंड्रेड्स हैं। कितने हंड्रेड्स हैं? फाइव हंड्रेड्स हैं। और टेंस कितने हैं? वन टू थ्री फोर, यानी कि टेंस का मतलब होता है बच्चों, हंड्रेड का मतलब होता है कि एक हंड्रेड में हमारे पास सौ होते हैं। कितने होते हैं? सौ। अब एक टेन का मतलब होता है बच्चों हमारे एक टेन के अंदर कितने होते हैं? दस होते हैं, और वन के अंदर सिर्फ वन ही होता है। ओके बच्चों, तो अब यहाँ से देखते हैं हम one two three four five six, तो वंस कितने हो गए हमारे पास? सिक्स हो गए बच्चों। ओके बच्चों, उसके बाद नेक्स्ट भी बिल्कुल सेम ऐसे ही है। हंड्रेड कितने हैं इसमें बच्चों? वन टू थ्री, कितने हंड्रेड है? थ्री। टेंस कितने हैं बच्चों? One two three four five, tens कितने हैं? फाइव। उसके बाद वंस कितने हैं? One two three four five six seven, तो वंस कितने हैं? सेवन। उसके बाद hundreds, one hundred two hundred three hundred four hundred five hundred, तो कितने हो गए बच्चों? Five hundred. टेंस कितने हैं? One two three four five, tens भी कितने हैं बच्चों? फाइव। उसके बाद वंस कितने हैं? One two three four five, तो वंस कितने हैं बच्चों? फाइव। तो हमने ये फिल कर दिया। उसके बाद हम बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
Give the number that's come before, यानी कि पहले क्या आएगा, 576 से पहले क्या आएगा। तो आपको पता है बच्चों 76 से पहले कितना आता है, 75, तो 500 एज इट इज, तो 576 से पहले 575 आता है। उसके बाद बच्चों 949 से पहले कितना आता है हमारा, 948। तो आप लास्ट टू डिजिट देखो और इन सम्स को बिल्कुल इजी से कर सकते हो। आप 85 से सॉरी 86 से पहले क्या आता है, 85, तो 285। अब 5 से पहले क्या आता है, 4, तो 105 है तो 104 हो जाएगा। ओके बच्चों, अब आफ्टर बाद में क्या आएगा, ये तो बिल्कुल इजी है, आपको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए इन सम्स को करने में। तो जैसे 231, 231 के बाद क्या आता है, 232, 588 के बाद क्या आता है, 589। उसके बाद स्टूडेंट 333 के बाद क्या आता है, 334, 425 के बाद क्या आता है, 424। ओके बच्चों, उसके बाद है बच्चों राइट दी नंबर नेम्स, यानी कि हमने जो एक्सरसाइज 1.1 के अंदर हमने ये सम्स किए थे, ये वाले सम किए थे, इसी तरीके से हमारे पास 1.2 में फिर दोबारा से आ गए हैं ऐसे ही सम। तो 289, तो हम इसको नंबर नेम लिख सकते हैं इसका 289 हमने लिख दिया बच्चों। उसके बाद 402, कितना बच्चों, 402 हमने लिख दिया। 363, 363 हमने लिख दिया बच्चों। 947, कितना बच्चों ये 947, तो 947 हमने लिख दिया बच्चों। उसके बाद आ जाता है राइट दी नंबर्स, यानी कि हमें वर्ड से डिजिट में हमने कन्वर्ट करना है। तो 900, 900 लिखा हमने, 7, तो 907, 852, 852, 611, 611, 715, सॉरी सिक्स, सॉरी 750। तो ये मिस्टेक हो गया स्टूडेंट। तो यहाँ पे कितना आएगा हमारा 715, तो यहाँ पे आएगा बच्चों सेवन, 715। ओके बच्चों, तो ये आपकी एक्सरसाइज थी।